हलो फ्रेंज नमस्कार मैं डॉक्टर किरन रहा है अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ दोस्तों मेरा आज का विसे है हमारी सिर्की तोचा यानि स्कैल्प में डेंडर्फ की समस्या मैं आपको बता दूँ कि हमारी सिर्की तोचा स्कैल्प में एक फंगस बैया जाता है जिसका नाम है मिलसीजिया गलोबोसा लेकिन जिन लोगों के स्कैल्प में डेंडर्फ होता है उन लोगों में इस फंगस की मात्रा बहुत अधिक होती है अब आप यह जानना चाहेंगे कि आखिर यह फंगस हमारे स्कैल्प में करता क्या है तो मैं बता दूँ कि यह हमारे स्कैल्प के सिबेसियस ग्लेंट से निकलने वाले सीबम को खाता है और बदले में सीबम को मेटबलाइज करके यह ओली केसी बनाता है और यह ओली केसी थी टेंडरप के लिए responsible है यही हमारे scalp को red appearance देता है और खुजली होती है इसकी वज़ा से और देखा गया है कि कुछ ऐसे खाते पदार्थ हैं जिनका प्रयोग अगर पुरी तरह से बंद कर दिया जाएं तो flaking में आराम मिल जाता है जैसे कि bad fat वाले food आप यह जानना चाहिए कि bad fat हम कहां से में हम किन खाते पदार्थ में bad fat की मात्रा जादा होती है तो मैं बता दू हमारे red meat, butter, cheese और कुछ plant और resin के भी oil ऐसे हैं जिनके bad fat की मात्रा अधिक होती है जैसे कि coconut oil और पॉमाय इनमें bad fat बहुत अधिक होता है bad fat का पुरी तरह से इसका प्रेयोग बंद कर देना है और इन्हें processed food नहीं खाना है तलीवी चीजें बिल्कुल भी नहीं खानी है और साथी साथ इन्हें अपनी skin को hydrated रखना है क्योंकि ज्यादा से ज्यादा पानी हमारी skin को hydrated रखता है और जिसकी वज़ा से हमें dry skin और dandruff समस्याओं से छुटकरा मिलता है इन सभी जानकानियों के साथ मैं आपसे विदा लेती हूं आपके अच्छे स्वास्त की कामना के साथ जै हैनी मैं जै हो यो पैथी